नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube चैनल पे। तो बार बार कमेंट आ रहे थे कि शपथ पत्र आपको किस प्रकार से बनवाने हैं, तो मैंने काफ़ी सारे वीडियो में बताया था, लेकिन मैंने जरूरी ये समझा कि मैं अलग से आपको वीडियो दे दूं जो सारे आप देख पाओ, सभी के पास शेयर कर पाओ। तो जो घोषणा पत्र, जो सौ घोषणा पत्र है ना, वो आपको चाहिए डीवी के टाइम में। पहले आपको सौ घोषणा पत्र है वो नहीं चाहिए लगभग, अगर चाहिए तो मैं आपको अलग से बता दूंगा, लेकिन मेरा जहाँ तक मानना है कि आपको डीवी में ऑफलाइन मांगेंगे वो। इसमें आपके सौ घोषणा पत्र जैसे दहेज के लिए होगा, एक तो दहेज के लिए हो जाएगा, धूम्रपान के लिए हो जाएगा, ठीक है, धूम्रपान के लिए हो जाएगा। उसके अलावा आपके हो जाएगा आपके जो शैक्षिक और प्रशैक्षिक जो आपके डॉक्यूमेंट है उनके लिए सत्यापन के लिए हो जाएगा कि भी जो भी मैंने दिए वो सही है, मूल निवास के लिए हो जाएगा, और काफ़ी सारे जो सौ घोषणा पत्र हैं वो। अब बात आती है किस प्रकार से बनवाने, इस वीडियो में यही देखने वाले हैं। चैनल पर पहली बार विजिट करो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। आपको वीडियो अच्छा लगा, आपके लिए हेल्पफुल है तो कमेंट करके जरूर बताया करो हमें, साथ ही साथ शेयर भी कर दिया करो। टेलीग्राम ग्रुप से जरूर जुड़ें, आपको कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगा। डॉक्यूमेंट सत्यापन के लिए सारी चीज़ें हैं वो आपको बता देने वाले हैं। अब देखो, सौ घोषणा पत्र सबसे ज़्यादा जो समस्या आ रही है ना वो ये है कि सर एक पेज में प्रिंट करवाएं, ठीक है, या फिर हम सब इनको अलग अलग निकलवाएं। तो आपकी जो मर्जी है वो दोनों चलेंगे, आप एक अलग से भी निकलवा सकते हो, अलग अलग सभी को, और एक साथ भी करवा सकते हो। लेकिन ज़्यादा बढ़िया ये रहेगा कि आप इन सब घोषणा पत्र सभी को अलग अलग प्रिंट करवा लें। अब देखो फोटोकॉपी इसकी नहीं निकल रही है क्योंकि ये सभी एक साथ जुड़े हुए हैं, तो इनके लिए आपको क्या करना है, ये आपको टाइप करवा लेना है। जो भी आपके जो टाइप करने का काम करता है उससे प्रिंट करवा लो आराम से, और ये प्रिंट करवा के क्या कर देना है, सत्यापन करके और लगा देना है वाइट पेज के ऊपर। और कुछ जिलों में क्या रहता है कि सौ घोषणा पत्र है वो स्टाम्प पे भी मांगते हैं, वो कर्मचारियों पे डिपेंड करता है। कुछ जिले के ऐसे कर्मचारी होते हैं जो ये मानते हैं कि स्टाम्प पे होना चाहिए, तो पचास रुपए के स्टाम्प पे भी लिखा सकते हो। वो आपके जो भी आपका जो होम डिस्ट्रिक्ट है ना, वहाँ के नंबर आपको मिल जाएंगे साइट के ऊपर, तो वहाँ पर आप फ़ोन करके एक बार पूछ लें कि सर हमें कौन से लेकर आने, या एक बार आप जा आएँ, क्योंकि आपका जिला कोई बड़ा तो होता नहीं है, एक दिन का समय निकाल के आप जाके आ जाएं, वहाँ से पूछ लें कि सर मैं कौन सा लिखवा लूँ, तो वो बेटर रहेगा। क्योंकि कुछ एक केस में ऐसे अधिकारी होते हैं जो कह देते हैं कि पचास रुपये वाले स्टाम्प वाले पे ही मान्य करेंगे हम, तो वो आप देख लेना दोनों में से, बाकी वैलिड दोनों हैं, उनको आप कहोगे तो वो मान भी लेंगे, लेकिन कुछ कर्मचारी हैं वो अड़ जाते हैं कि नहीं वही चाहिए, तो उसके लिए आप एक बार पूछ लेना। सभी में लागू नहीं है, वाइट पेज में आपको मान लेंगे, एक पेज में सारे लिखाओगे तो भी मान लेंगे, और अलग अलग आप वाइट पेज पे ऐसे प्रिंट करवाते हो तो भी मान लेंगे। अब बात रही कि विज्ञप्ति संख्या और दिनांक, रिजल्ट डेट वो क्या डालनी है, कैसे बनाना है। तो देखो लेवल फर्स्ट के मैं आपको दिखा रहा हूँ सामने, ग्रुप में मैंने लेवल टू का भी डाल दिया है। इसमें आपको एक तो लगाना है कि जो प्राथमिक उच्च प्राथमिक विद्यालय अध्यापक सिद्धि भर्ती दो हज़ार इक्कीस बाईस लेवल फर्स्ट में लगाना है ये। उसके बाद विज्ञप्ति संख्या दो है, एक तो बारह दो हज़ार बाईस जो कि सोलह बारह दो हज़ार बाईस को जारी हुई थी, और एक तेरह दो हज़ार बाईस जो कि सोलह बारह दो हज़ार बाईस को ही जारी हुई थी। ये दो आपके पास विज्ञप्ति है, वो दोनों आपको क्या करना है, इसमें अपलोड करना है। उसके बाद में लेवल प्रथम लिखना है, अगर आप सामान्य से हो तो ये सामान्य रख लेना, विशेष शिक्षा से हो तो विशेष शिक्षा आप लिख देना, आप कौन सी कैटेगरी से हो। उसके बाद में रिजल्ट डेट है लेवल फर्स्ट के लिए छब्बीस पाँच, और अगर लेवल टू से आप हो तो आपके विषय की जब भी कट ऑफ जो, जो रिजल्ट है, जो जब जिस डेट को आया वो डेट यहाँ पे लिख देना। उसके बाद में सारी डेट इस प्रकार से आप प्रिंट करवा लेना, आपको टेलीग्राम ग्रुप में ये आपको मिल जाएगा सब घोषणा पत्र जो भी है वो सारी।
दहेज लेने से संबंधित और ना लेने से, देखो दहेज वाला क्या सीन है कि जो भी विवाहित है और ना विवाहित है वो दोनों के लिए ज़रूरी है। विवाहित है उनके लिए ये ज़रूरी है कि जब मेरा विवाह हुआ था उस टाइम मैंने ना तो दहेज लिया था ना मैंने मांग की थी, ये उसमें आपको लिखना है। और जिन्होंने शादी जिनकी नहीं हुई है उनके लिए क्या करना है कि जब भी मेरी शादी होगी तो मैं जो जो दहेज है वो ना तो मैं मांग करूँगा उसकी और ना उनसे लेऊँगा, ये आपको लिखना है। तो दोनों के लिए ज़रूरी है। उसके बाद धूम्रपान वाला भी सबके लिए ज़रूरी है, चाहे वो लड़कियां हो चाहे लड़के, दोनों के लिए ज़रूरी है धूम्रपान वाला, क्योंकि दोनों ही कर सकते हैं धूम्रपान करने को, तो उसमें वो देना है। उसके अलावा शैक्षिक और प्रशैक्षिक सभी के लिए, और इस प्रकार से आपको क्या करवा लेना है, टाइप करवाना है, ये सब सारी चीज़ें लिख के कि भाई मैं ऐसी ऐसी विज्ञप्ति आई थी उसमें मैं रिजल्ट जब आया दो गुना सूची के लिए तो मेरा नाम आया है और इसी प्रकार मैंने जो भी डॉक्यूमेंट लगाए वो सही है, तो ज़रूर आप इसको भी बनवा लें। तो मैंने बता दिया, काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे। आपराधिक रिकॉर्ड न होने का भी है, जिनके भी आपराधिक रिकॉर्ड हैं, जैसे सब घोषणा पत्र में जिनके भी आपराधिक रिकॉर्ड है, किसी पे कोई केस वगैरह हुआ है, तो आपको क्या लिखना है कि आपको आपराधिक रिकॉर्ड दिखा के जो भी आपके जो न्यायालय है ना उनका जो आदेश जो आया था वो आदेश की आपको साथ में कॉपी भी लगानी है कि ये न्यायालय के द्वारा ये आदेश सुनाया गया था और मैं इसमें बरी हो गया था और वो मेरे से केस खत्म हो गया था, वो आपको प्रॉपर लिखवाना है, ठीक है। और जिन पे नहीं है उनके लिए ये ऐसा ऐसा प्रारूप है वो आपको लगा देना है कि मेरे पे कोई भी केस वगैरह नहीं हुआ है और मैं बिल्कुल सही हूँ, तो कोई दिक्कत नहीं, ये आपका मान्य हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद में संतान संबंधी स्व घोषणा पत्र, संतान संबंधी स्व घोषणा पत्र जरूर लिखवाना है। जिनके भी, अब देखो जैसे आपके कोई संतान नहीं है तो उसमें जीरो लिख देना है, बाकी जितने भी आपके एक या दो बच्चे हैं वो आपको लिखना है इसमें, साथ ही साथ ये सारी डिटेल भी आपको लिखनी है, ठीक है। और उसके बाद में देखो आपको सारे मैं स्व घोषणा पत्र मैंने बता दिए हैं, धूम्रपान के लिए, दहेज के लिए, आपराधिक रिकॉर्ड के लिए, शैक्षिक और प्रशैक्षिक के लिए और मूल निवास के लिए, ये सारे आपको स्व घोषणा पत्र लिखाने हैं। और वो आपके लिए चाहिएंगे कब, जब आपका डीवी होगा ऑफलाइन, उस टाइम आपको चाहिएंगे, ठीक है। और आपको लिखवा लेना है, व्हाइट पेज पे लिखवा लेना है, या आपके जिला जो होम डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे जाके पूछ के आ जाना कि आप कौन सा वैलिड कर लोगे, क्योंकि वैलिड तो दोनों होते हैं, पचास रुपये स्टाम्प वाला भी होता है, ठीक है। और एक साथ एक पेज पे भी आप प्रिंट करवा सकते हो, लेकिन मेरी राय ये है कि सभी को अलग अलग से प्रिंट करवा लेना। बाकी आपके कोई भी समस्याएं हैं जाति प्रमाण पत्र ये स्व घोषणा पत्र को लेकर, तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिख दें, और इनकी जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम ग्रुप में लिखेगी मिलेगी, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर लें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।